हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा 11 हिंदी विषय के अध्याय 20 आत्मा का ताप के अभ्यास प्रश्न उत्तर की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने आपके हिंदी विषय के आरोह भाग प्रथम के अध्याय एक से लेकर 19 तक, जिसमें काव्यखंड और गद्य खंड दोनों शामिल है, के सभी अभ्यास प्रश्नों को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। आज हमारे आरोह विषय का अंतिम चैप्टर है आत्मा का ताप, और उसके बाद हम आपकी हिंदी विषय की अगली पुस्तक के अभ्यास प्रश्न उत्तर को सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि रजा ने अकोला में ड्राइंग अध्यापक की नौकरी की पेशकश क्यों नहीं स्वीकार की? रजा ने अकोला नामक स्थान में जो ड्राइंग अध्यापक की नौकरी थी उसके लिए जो पेशकश उनके लिए की गई थी वो उन्होंने स्वीकार क्यों नहीं की थी, इसके पीछे कारण क्या था? तो देखें, लेखक को मध्य प्रांत की सरकार की तरफ से बंबई के जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स में, कहां पर? जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स में दाखिला लेने के लिए क्या मिली थी? छात्रवृत्ति मिली थी। जब वे अमरावती के गवर्नमेंट नॉर्मल स्कूल से त्याग पत्र देकर बंबई पहुंचे तो दाखिले क्या हो चुके थे? दाखिले वहां पर बंद हो चुके थे। सरकार ने छात्रवृत्ति वापस ले ली तथा उन्हें अकोला में ड्राइंग अध्यापक की नौकरी देने की क्या की? पेशकश की। लेखक ने यह पेशकश स्वीकार नहीं की। इसके पीछे कारण था क्योंकि उन्होंने बंबई शहर में रहकर अध्ययन करने का निश्चय कर लिया था कि अब वो बंबई के अंदर नौकरी नहीं करेंगे बल्कि अध्ययन करेंगे और अपना जो मुकाम या लक्ष्य है उसे हासिल करेंगे। उन्हें यहाँ का वातावरण, गैलरिया, मित्र क्या आ गए थे? पसंद आ गए थे। चित्रकारी की गहराई को जानने और समझने के लिए बंबई या मुंबई क्या थी? बहुत ही अच्छी जगह थी। और चित्रकारी सीखने की इच्छा के कारण उन्होंने ये नौकरी की जो पेशकश थी वो क्या कर दी थी? ठुकरा दी थी। वो चित्रकारी के बारे में और ज़्यादा सीखना चाहते थे, इस वजह से वो नौकरी नहीं ज्वाइन करना चाहते थे और उन्होंने नौकरी की जो पेशकश थी वो क्या कर दी? ठुकरा दी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो, बंबई में रहकर कला के अध्ययन के लिए रजा ने क्या क्या संघर्ष किए, वो संघर्ष आपको बताने हैं कि बंबई में रहकर रजा ने कला के अध्ययन हेतु कौन कौन से संघर्ष किए, वो संघर्ष आपको बताने हैं। देखें तो बंबई में रहकर कला के अध्ययन के लिए रजा ने कड़ा संघर्ष किया है, यानी कई सारे संघर्षों का सामना किया है। सबसे पहले उन्हें एक्सप्रेस ब्लॉक स्टूडियो में डिजाइनर की नौकरी मिली।
वे सुबह वहां पर 10 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक वहां पर काम किया करते थे। उसके बाद फिर वो मोहन आर्ट क्लब जाकर पढ़ते और अंत में जैकब सर्कल में एक परिचित ड्राइवर के ठिकाने पर रात गुजारने के लिए जाते थे। कुछ दिन बाद उन्होंने स्टूडियो में आर्ट डिपार्टमेंट में कमरा उन्हें मिल गया। उन्हें फर्श पर सोना पड़ता था। वे रात के 11-12 बजे तक चित्र व रेखा चित्र बनाया करते थे और उनकी इसी मेहनत को देखकर उन्हें मुख्य डिजाइनर बना दिया गया। कठिन परिश्रम के कारण उन्हें मुंबई आर्ट सोसाइटी का स्वर्ण पदक भी मिला था। आगे 1943 में उनके दो चित्र आर्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया की प्रदर्शनी में रखे गए, किंतु उन्हें आमंत्रित नहीं किया गया। उनके चित्र तो उनके चित्रों की उनके चित्रों की प्रशंसा हुई। उनके चित्र चालीस चालीस रुपए में बिक भी गए। वेनिस अकादमी के जो प्रोफेसर थे वॉल्टर लैंगहैमर ने उन्हें अपना स्टूडियो दिया। लेखक दिन भर मेहनत करके चित्र बनाते और लैंगहैमर उन्हें देखते और खरीद भी लेते। इस प्रकार लेखक नौकरी छोड़कर जेजे स्कूल ऑफ आर्ट का नियमित छात्र बन गए। ठीक है, आगे भले ही 1947 और 1948 में महत्वपूर्ण घटनाएं घटी हो, मेरे लिए वे कठिन बरस थे। रजा ने ऐसा क्यों कहा? तो रजा ने 1947 और 1948 को कठिन बरस इसलिए कहा है क्योंकि इस दौरान उनकी माँ का क्या हो गया था, उनकी माँ का देहांत हो गया था, मृत्यु हो गई थी। पिताजी की मंडला लौटना पड़ा, ठीक है, और अगले साल उनका भी क्या हो गया, देहांत हो गया। यानी पिताजी के लिए उनको मंडला लौटना पड़ा और अगले ही साल उनका देहांत भी हो गया। इस प्रकार उनके कंधों पर सारी जिम्मेदारियां आ पड़ी थी। इस वजह से लेखक कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस और अड़तालीस उनके लिए क्या थे, काफी कठिन बरस थे, क्योंकि उस दौरान उनके माता और पिता दोनों की क्या होगी, मृत्यु होगी और घर की जो सारी जिम्मेदारियां हैं वो उनके कंधों पर आ गई थी। अगला, रजा के पसंदीदा यानी जो फेवरेट फ्रेंच कलाकार कौन थे, तो उनका नाम क्या था? उनमें सेजा, वॉन गॉज, गोगा पिकासो, मातिस, सागाल और ब्रॉक थे। इनमें से वह पिकासो से सबसे ज्यादा क्या थे, प्रभावित थे। ठीक है, अगला, तुम्हारे चित्रों में रंग है, भावना है, लेकिन रचना नहीं है। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि चित्र इमारत की तरह बनाया जाता है। आधार, नींव, दीवारें, बीम, छत और तब जाकर वह टिकता है। यह बात किसने किस संदर्भ में कही और रजा पर इसका क्या प्रभाव पड़ा? तो ये जो बात है ये प्रख्यात फोटोग्राफर हेर्नी कॉर्त्रिय ब्रेसा ने श्रीनगर की यात्रा के दौरान सैयद हैदर रजा के चित्रों को देखकर कही थी। उनका मानना है कि चित्र में भवन निर्माण के समान सभी तत्व मौजूद होने चाहिए। चित्रकारी में रचना की जरूरत होती है और उसने लेखक को सेजा के चित्र देखने की सलाह दी ताकि वो समझ सके कि आखिर एक चित्र का निर्माण कैसे किया जाता है। अब इसका रजा पर क्या प्रभाव पड़ा? तो फ्रेंच फोटोग्राफर की सलाह का रजा के ऊपर गहरा प्रभाव पड़ा।
मुंबई लौटकर उन्होंने फ्रेंच सीखने के लिए अलियांस फ्रांस में क्या लिया, दाखिला लिया। उनकी रुचि फ्रेंच पेंटिंग में पहले ही थी, अब वे उसकी बारीकियों को समझने का प्रयास करने लगे। इस कारण उन्हें फ्रांस जाने का अवसर भी प्राप्त हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपके अंतिम अध्याय के अभ्यास के जितने भी प्रश्न थे उन सभी अभ्यास प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो इसी के साथ हमारी जो आरोह भाग प्रथम था उसके सभी अभ्यास प्रश्न हमने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिए हैं। उम्मीद है आपको क्लासेस पसंद आई होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। आगे हम आपकी सेकंड जो बुक है हिंदी की उसके अभ्यास के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।